इस वीडियो में हम बात करेंगे हिमालिया इव केर सीरप के बारे में तो इव केर सीरप एक आयुरॵेधिक प्रोड़क्त है और इसमें बेस्ट रिजल देने वाई टॉप क्वालिटी इंग्रीडियन्स का यूज करते हैं इसके की इंग्रीडियन्स की बात करें तो इसमें अशोका ट्री, सतावरी, लोध ट्री वा मालाबार नट प्रेजन्ट होते हैं इवकेर सीरप, मेंस्ट्रूल साइकल और एक्सेसी पीरेट पेन को कंट्रोल करता है और यह गर्भधान या कंशेप्शन के चांसेस को बढ़ाता है हिमालिया इवकेर सीरप को प्रिमेंस्ट्रूल सिंड्रोम और डिसफंक्शनल यूटेरिन ब्लेडिंग के इलाज के लिए यूज किया जाता है यह माशिक धर्म, चक्र या पीरेट साइकल को भी रेगुलेट करता है और हैवी ब्लीडिंग या भारी रक्स्राओ, इड्रेगुलर पीरेड्स या अनियमित मासिक धर्म और अब्डॉमिनल क्रैम्ट्स या पेट में एटन जैसे मासिक धर्म सम्मंदी डिसॉर्डर की इलाज में मदद करता है इसका रेगुलर सेवन हीमोगलोबिन के लेवल को बढ़ाने, रीप्रोड़क्टिव फंक्शन को रेगुलेट करने और यूटेरिन डिसॉर्डर के गारण होने वाले एनिमिया की इलाज के लिए भी किया जाता है और महिलाओं को जनरल वीक्निस के लिए भी इसे रिकमेंड किया जाता है अब आगे इव केर सीरप के बैनिफिट्स की बात करें तो जो असुका ट्री है वो एस्ट्रोजैनिक प्रॉपटीज के साथ आता है या एस्ट्रोजन के गुन होते हैं इसमें जो मासिक धर्ब या मैस्ट्रोवेशन के दौरान गर्भा से अंदरूनी परत को ठीक करता है और जो सतावरी है वो हॉर्मोनल लेवल को बैलन्स करती है और मासिक धर्ब चकरों को नियंतरित करती है नेक्स्ट है लोथ ट्री या ओवरियन हॉर्मोन्स को रेगुलेट करके फटिलीटी में सुधार करता है नेक्स्ट है मालाबार नट इनमें एंटी इंफ्लामेट्री और एनाल जैसिक गुन होते हैं जो डिसमेनोरिया के कारण दर्द में रहा देते हैं इस सिरप के यूज की बाद करें तो इसे सुबा शाम खाना खाने के बाद 10-10 ml लेना होता है इस सिरप को पीने के बाद गुनगुने पानी का शेवन करना फायदेमन साबित होता है